अग्स्टाइब्स ऐलो प्रेंट्स आयाम पोश्पेर रिदाकर वेलकम टू फलाईय एकडमी आज के वीडियो में हम सीखेंगे वाइस के बारे वाइस आपके दो टाइपस को थे पैसे वाइस और एक्टिव वाइस आपके एक्टिव वह होता है इसमें आपका सब्जेक्ट में कैसे convert करते हैं तो आपको टेंस अगर आपको नहीं आते तो आप हमारे प्रीवेस वीडियों दो जाकर देख सकते हैं टेंस की पूरी playlist है उसमें पहले पूरे टेंस देखें पर आपको उसी के accordingly मैं आपको वाइस नहां पर बता रहा हूं तो सबस्पहले आप हम पड़ेंगे present tense में तो present tense सबस्किल हम पड़ेंगे simple present tense simple present tense वाइस बनाते कैसे इसमें आपकी helping बर्ब जो होगी is mr use करते हैं helping वर आपकी is mr और आपको बता दो वाइस में कभी बेकि वर्ब की जो फिर्ब होती हो भी चाहिए फर्ड़्ट फॉम यूज़करते से passive voice में, active से passive में convert करने के लिए आपको verb की third form यूज़ करते हैं हमेशा, चाहे वो कोई सा भी tense हो, चाहे वो tense का कोई सा भी form क्यों ना हो, तो आईए आदे simple sentence पर तो सबस्क्राइब इसका formula देखते हैं, formula आपका होगा subject plus is mr plus verb का third form plus y plus object, जी हां, क्या है आपका subject plus is mr plus verb का third form plus y plus object, अब आपका is, m और r, यह तीनों का use जो होता है, is, m और r, आपको जैसे subject के according link का use होगा, is का use singular के साथ और r का use plural के साथ और m का use i के साथ होता है, तो इसी में हम देखते हैं, अब आपका में बता जाता हूँ, थोड़ा subject को object में convert आपको करना पड़ेगा यहाँ पर, जो आपके active sentence में, जो sorry, active voice में जो आपको, जो इसको convert करेंगे आप पैसे voice में, तो उसमें आपका जो subject होता है, वो आपका object बन जाएगा, जो आपका object होगा, वो आपका subject बन जाएगा, तो object से subject, subject से object बनने के पहले आपको तोड़ा को समझना पड़ेगा, जी हां, तो आपका जो, सबसे पहले जो singular objects होते हैं, he, she, it, any name, तो he, she, it, जो आपका he होता है, वो आपका his हो जाएगा, जो she होगा, वो आपका her हो जाएगा, अब इसके बाद आपके plural पे आते हैं, plural में I, we, they, you, I आपका me हो जाएगा, we आपका us हो जाएगा, they आपका them हो जाएगा, ठीके, अब आप यह चीज़ समझ गए, बनला आपका यह subject है, वो object जब आप convert करेंगे, इस तरीके से आप change करेंगे, तो आते हैं simple sentence पर, जैसे की आपका sentence है, he sings a song, he sings a song, तो इसको आपका he यहाँ पे क्या subject है, और sings a song, song आपका आपका object है, तो इसमें आपका you song है, वो आपका क्या बन जाएगा, subject और जो आपका he Qua okay बन जाएगा, object तो किस तरीके से बनेगा आप देखिए तो सॉंग के साथ क्या एगा स? हंग भाई हिं को हो जाता है हिस या हिम हिंग या हिम कर सकते हैं तो सॉंग हिस सामगई हिम स oni इसकड़ा निया आता है या आपका हाल निगेटिव सेनेंस तो negative आपको सबसा universal लो है आपको कुछ नहीं करना है helping work के बाद क्या लगा देना है not लगा देना है helping work के बाद क्या लगा देना है not जैसे he does not sing a song he does not sing a song तो इसका क्या हो जाएगा song isn't या song is not song is not sung by him song is not sung by him अब इसके बाद आते हैं interrogative sentence पर तो interrogative sentence में क्या होता है help वर आपकी front में हो जाएगी जैसे जैसे आपका हो जाएगा इसी sentence को लिले लेते हैं does he sing a song does he sing a song तो इसका क्या हो जाएगा song इसमें sorry interrogative में लगा ही तो हो जाएगा is song is song sung by him is song sung by him तो इस तरीके से आपका यह simple present tense के simple present tense खतम होते हैं इसमें एक्टिव से पैसे वाज में convert करने पर अब आपका आपका present continuous tense तो present continuous tense में वही आपका जो system है subject का object object का subject वर्व की third form तो एक्टिव वाइस जैसे आपका इसमें आपकी जो helping वर्व होती हो आपकी ASMR ही होनी है बस यहाँ पर being आ जाता है आपका तो formula देखे simple sentence के लिए क्लिए क्या होगा आपको होगा subject plus is MR plus being plus वर्व का third form plus by plus object जैसे कोई sentence हम उठा लेते हैं यही sentence उठा लेते हैं जैसे he is singing a song he is singing a song तो क्या हो जाएगा a song a song is being sung by him a song is being sung by him a song is being sung by him अब negative का rule क्या होगा negative है बोई आपको is MR के बाद क्या लगा देना है not तो जैसे इसी को बनाएंगे तो a song is not being sung by him a song is not being sung by him इन्छे erogative is song is song being sung by him is song being sung by him यह आपका present continuous tense खतम होता है अब आपके आते present perfect tense पर तो present perfect tense में आपका क्या होगा present perfect tense में आपका क्या होगा present perfect tense में आपका already have verb की third form use करते तो अच्छी बात है इसके जो helping verb होगी आपकी wise में वो आपकी होगी has been और have been has been और have been जी है has been और have been तो कैसे use करते हैं has been और have been का आप देखेंगे इसमें जैसे हम यही वाला example ले ले लेते हैं इसको तो आपका पैसे में कर्मेट के लिए पर इसका formula क्या होगा इसका formula होगा subject plus has been plus वर्म का third form plus by plus object तो कैसे होगा इसका a song a song has sung by him a song has been a song has been sung by him a song has been sung by him तो आपका negative अब इसको negative बन आएंगे तो after helping work के लग जाएगा not जैसे a song has not been ऐसा नहीं होगा has not has been not नहीं है a song has not been sung by him अब इसके बाद interrogative और आपकी क्या जाएगी बिलकुल सामने जैसे has has song been sung by him has song been sung by him तो आपका ये present perfect tense भी finish होता है आपका जाएगा